नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दिल्ली शराब घोटाले में ईडी का बड़ा खुलासा देखने के लिए मिला है। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने, दिल्ली शराब घोटाले में ईडी का बड़ा खुलासा है। शराब माफियाओं को बड़ा फायदा पहुंचाया गया है और थोक शराब विक्रेताओं को तकरीबन 12% मुनाफा दिया गया है, जिसमें से 6% aam aadmi party के नेताओं को मिला था। वही दूसरी तरफ जो दूसरा सबसे ज्यादा aam aadmi party के पास जो इस पूरे मामले में, इस पूरे घोटाले में मुनाफा कमाया है, वो केसीआर की बेटी कविता द्वारा कमाया गया है। ऐसा भी खुलासा जो है किया गया है, यानी सेकंड बेनिफिशियरी इस पूरे मामले में केसीआर की बेटी कविता है। तो वही आपको बता दें कि aam aadmi party ने दिल्ली के आबकारी इस नीति में माध्यम से धन उत्पन्न कैसे किया, पॉइंटर्स के माध्यम से हम आपको समझाते हैं कि किस तरीके से इसमें किया गया है, किस तरीके से संचालित किया गया, किस तरीके से परसेंटेज बढ़ाया गया, किस तरीके से कवि केसीआर की बेटी कविता किसमें एंट्री होती है, विस्तार से समझिए। सबसे पहले समझिए कि Manish Sisodia द्वारा संचालित मंत्रालय द्वारा aam aadmi party के संचार प्रमुख arvind kejriwal द्वारा चुने गए लोगों को लाइसेंस प्रदान किए गए। इसके बाद आबकारी घोटाले का दूसरा भाग था धन उत्पन्न करने के बारे में, और उसे उन्होंने कैसे उत्पन्न किया, उसे उन्होंने दो भागों में डिवाइड कर दिया। दो तरीके से उसे उत्पन्न किया। पहला, लाइसेंसधारी जो थे उन्हें 12% का होलसेल कमीशन दिया, जिसमें 6% सीधा सीधे arvind kejriwal की aam aadmi party को जाता था। दूसरा, दुकानों द्वारा अर्जित 185% खुदरा मार्जिन का हिस्सा भी aam aadmi party को दिया गया। इसके बाद समझिए कि शुरुआत में एल वन को कई लाइसेंसधारियों को दिया गया था, लेकिन फिर arvind kejriwal ने निर्माताओं को अब पसंदीदा के माध्यम से बेचने के लिए मजबूर किया। तो पेरनॉइड ने लेक फॉरेस्ट के माध्यम से 468 बोतलें 14.6 करोड़ बोतलें बेची और arvind kejriwal प्रमाणित लाइसेंसधारी ने भुगतान किया गया। 50% कमीशन aam aadmi party का है। बाद में arvind kejriwal ने घोटालेबाज नायर को एल वन लाइसेंस रद्द करने और उन्हें अपने पसंदीदा लोगों को आवंटित करने के लिए मजबूर किया। इस प्रक्रिया में aam aadmi party दिल्ली में थोक विक्रेता शराब व्यापारियों के लिए वास्तविक लाइसेंस मालिक बन गई। 100 रुपए में से 12 रुपए केजरीवाल को यहाँ से भी मिलने लगे। लेकिन ये सिलसिला यही नहीं रुका। arvind kejriwal के आईआरएस केवल 12% थोक कमीशन की कमाई पर नहीं रुके, उन्होंने एक कदम और आगे बढ़ाया और इंडो स्पिरिट को लाइसेंस में जो है पैंसठ फीसदी हिस्सेदारी साउथ ग्रुप को बेचने के लिए मजबूर किया। साउथ ग्रुप को बेचने के लिए यानी यहाँ पर होती है केसीआर की बेटी कविता की एंट्री। तो जाहिर तौर पर पैंसठ फीसदी हिस्सेदारी यहाँ पर उन्हें देने की बात कही गई। जाहिर तौर पर इसका संबंध केसीआर परिवार से था। क्रेडिट की एक विस्तृत प्रणाली पसंदीदा खुदरा विक्रेताओं को किकबैक देने के लिए परनॉइट को मजबूर करने के लिए नोटिस तैयार किए गए थे। और रही यह ब्लू जो है वॉल्यूम पर नहीं बल्कि उस नाम पर आधारित था जिसे arvind kejriwal ने घोटाले के मुख्य एजेंट विजय नायर द्वारा तय किया गया था। यह घोटाला इतना ज्यादा विस्तृत था कि समय-समय पर डिजिटल साक्ष्यों को नष्ट किया गया। और ये इमेजिन कीजिए कि Manish Sisodia और जो है के गहलोत आदि जैसे लोगों द्वारा समय-समय पर उपयोग किए जाने वाले 170 फोन समय-समय पर नष्ट हो जाते हैं। व्हाट्सएप पर एल वन एजेंटों को पॉलिसी डॉक्स भेजे गए थे, अनुमोदन घंटों के बाद जो है वो दिया गया था। तो दिल्ली के सीएम arvind kejriwal और डिप्टी सीएम Manish Sisodia के लिए दिल्ली का ये शराब घोटा घोटाला गले का फंदा बनता नजर आ रहा है। ईडी या ईडी ने दिल्ली में सरकार चला रही aam aadmi party पर संगीन आरोप लगाए हैं। ईडी ने दिल्ली की अदालत में दाखिल आरोप पत्र में कहा है कि दक्षिण भारत के कई लोगों ने aam aadmi party की दिल्ली की सरकार को शराब कारोबार से अनुचित लाभ के लिए 100 करोड़ रुपए की घूस दी है। अपने आरोप पत्र में ईडी ने कहा है कि शराब कारोबारी समीर महेंद्रू और aam aadmi party के संचार विभाग के प्रभारी विजय नायर ने इस मामले में साजिश रची। महेंद्रू और नायर के साथ ईडी ने तेलंगाना की एमएलसी और सीएम के चंद्रशेखर राव की बेटी के कविता, आंध्र प्रदेश के अंगोल से सांसद एम श्रीनिवासुलु रेड्डी, उनके बेटे राघव जो है मगनुंता और शरत रेड्डी का भी नाम इस आरोप पत्र में लिया गया। बता दें कथित शराब घोटाले में CBI की एफआईआर में Manish Sisodia आरोपी नंबर वन है। ईडी ने आरोप पत्र में कहा कि समीर महेंद्रू से मिली भगत कर शराब के खुदरा और थोक निर्माता और विक्रेता का गुट बनाया गया। इस गुट में विजय नायर, विनय बाबू, एम श्रीनिवास सुल्लू रेड्डी, राघव, शरत रेड्डी, अभिषेक बोइनपल्ली, बुच्चू बाबू और शराब बनाने वाली कंपनी पैरानॉइड रिकॉर्ड भी शामिल थे। दक्षिण भारत के इस गुट में मिलकर महेंद्रू और विजय नायर से रिश्वत की वसूली के लिए साजिश को अंजाम तक पहुंचाया। ईडी के मुताबिक रिश्वत की 100 करोड़ की रकम समीर महेंद्रू के ईडो इंडो स्पिरिट के थोक और समीर के इलाके में खुदरा शराब की बिक्री से हुए मुनाफे से निकाली गई। इस डील में दक्षिण के समूह में विजय नायर को 100 करोड़ की रिश्वत दी। ईडी ने आरोप पत्र में कहा कि दक्षिण भारत के समूह से मिले रिश्वत के बदले साझेदारों को इंडो स्पिरिट के पैंसठ फीसदी हिस्सेदारी मिली। इंडो स्पिरिट के शेयर्स को झूठे प्रतिनिधित्व और अरुण जो है पिल्लई के प्रेम राहुल के जरिए नियंत्रित किए जाने के सबूत भी ईडी को मिले। ईडी के मुताबिक दिल्ली में कथित शराब घोटाले में सरकारी खजाने को तकरीबन 2873 करोड़ की चपत लगी है या नुकसान हुआ। नई शराब नीति को aam aadmi party के नेताओं ने तैयार किया था और इसका मकसद जो था वो अवैध रूप से धन कमाना था। तो नई शराब नीति को इस तहत तैयार किया गया जिसमें कमियां रहे और अवैध गतिविधियां की जा सके। इस चार्जशीट में ईडी ने यह दावा किया कि इससे सरकार को तकरीबन 2863 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ, जबकि आरोपी को दो सौ पंचानवे करोड़ रुपए तक का जो है मुनाफा हुआ। इसके साथ ही चार्जशीट में यह भी दावा किया गया कि इस मामले में शामिल आरोपियों ने सरकारी अधिकारियों के साथ-साथ राजनेताओं को भी तकरीबन 100 करोड़ रुपए तक दिए हैं। कोर्ट में दायर की गई ईडी के चार्जशीट में यह कहा गया कि वर्तमान मामले में अब तक की गई जांच से पता चला कि समीर महेंद्रू सरगनाओं में से एक था और इस घोटाले में सबसे पहले उसे लाभ हुआ था। ईडी ने यह भी दावा किया पाया कि सत्ताधारी दल और सरकार के राजनेताओं के लोक सेवकों को लगभग 100 करोड़ रुपए की रिश्वत मिली। दिल्ली सरकार की शराब नीति के घोटाले को लेकर ईडी ने पहले अपने आरोप पत्र में यह आरोप लगाया कि विशेषज्ञ समिति का गठन और जनता की राय मांगना महज जो है एक दिखावा था और, अ, जो है, अ, इसकी रिपोर्ट जो है वो कभी भी लागू नहीं किया जाना था। इन शराब नीति को aam aadmi party के नेताओं द्वारा तैयार किया गया, जिनमें कुछ सरकार का हिस्सा है और इसका मकसद अवैध रूप से धन हासिल करना था। दिल्ली के खजाने का कुल 2873 करोड़ का नुकसान, जबकि आरोपी महेंद्रू और उनकी फर्म ने करीब 295.45 करोड़ रुपए कमाए और इस नीति से जानबूझकर खामियां भी रखी गई ताकि अवैध गतिविधियां की जा सके। तो साफ तौर पर ईडी की चार्जशीट में जो खुलासे हो रहे हैं वो चौंकाने वाले हैं और इससे केजरीवाल, Manish Sisodia, जैन और कई सारे aam aadmi party के बड़े नेताओं की पोल भी खुल रही है और उनकी मुश्किलें भी बढ़ती नजर आ रही है। तो हमने आपको पॉइंटर्स के हिसाब से समझाया किस तरीके से इसमें खामियां रखी गई, किस तरीके से इससे खामियां इस प्रकार रखी गई ताकि इससे बेनिफिट कमाया जा सके, इसमें से जो है लाभ लिया जा सके, किस तरीके से इसमें केसीआर की बेटी कविता की एंट्री हुई जो है पैंसठ प्रतिशत किस तरीके से उन्हें देने के लिए शराब कंपनियों से बात की गई। तो इस तरीके से ये पूरा मसौदा जो है तैयार किया गया जिसमें सिर्फ और सिर्फ घोटाला करना और पैसा कमाना ही एकमात्र उद्देश्य था। तो ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला बड़े विस्तार से बताया है कि पूरा मामला क्या है और इस पूरे मामले पर अब आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर साझा करें। धन्यवाद।